Hello friends, welcome to our channel AJ medicines. मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है moxikind cv syrup. Moxikind cv syrup के मैं आपको use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो कर लो लाइक, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा Medicine से रिलेटेड जानकारी इस चैनल पे लेके आता हूँ। तो बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक नोटिफिकेशन के थ्रू जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। moxikind cv syrup एक एंटीबायोटिक दवा है जिसका इस्तेमाल बच्चों में बैक्टीरिया के कारण होने वाले इन्फेक्शन के इलाज के लिए इसे यूज़ किया जाता है, जैसे कि निमोनिया। इसके अलावा और किन किन प्रॉब्लम्स में इसका यूज़ किया जाता है मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको दिखाता हूं इसकी पैकेजिंग। आप स्क्रीन पे देख रहे होगे moxikind cv syrup, यह 30 एम एल की पैकिंग में आता है और इस 30 एम एल की पैकिंग का प्राइस होता है लगभग छप्पन रुपये, यानी फिफ्टी सिक्स रुपीज़ ओनली। कंपनी इसे बनाती है मैनकाइंड फार्मा और इसमें कॉम्पोजिशन होता है एमोक्सिसिलिन 200 एम जी और क्लेविनेट एसिड 28.5 एम जी। चलिए दोस्तों, अब मैं बताता हूँ इसे किन किन कंडीशन में यूज़ किया जा सकता है। दोस्तों, किसी बच्चे को खांसी हो या फिर सांस लेने में प्रॉब्लम हो, उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर किसी बच्चे को सर्दी जुकाम हो, उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर किसी बच्चे को गले में किसी प्रकार की दिक्कत हो, उसमें इसे यूज़ किया जाता है। या फिर किसी बच्चे का कान बहरा हो या कान से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अब जानते हैं इसे देने का सही तरीका, यानी इसके डोज। दोस्तों, इस सिरप का इस्तेमाल छः महीने से एक साल के बच्चे में दो से तीन एम एल सुबह शाम के हिसाब से देना होता है और एक साल से दो साल के बच्चे को ये दो से तीन एम एल के हिसाब से देना होता है सुबह शाम के। दो साल से तीन साल के बच्चे को ये चार से पाँच एम एल देना होता है सुबह शाम और तीन साल से चार साल के बच्चे को ये देना होता है पाँच से सात एम एल सुबह शाम और चार साल से ऊपर के बच्चे को ये देना होता है दस एम एल सुबह शाम। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि जो भी प्रोडक्ट हम यूज़ करना चाहते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट हमें मालूम होने चाहिए, साथ साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। हो सकता है रिप्लाई करने में थोड़ी देरी हो जाए, लेकिन मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। चलिए दोस्तों, अब मैं बताता हूँ किन बच्चों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, यानी उनके पेरेंट्स उन्हें ना दें। छः महीने से कम उम्र के बच्चों को ये सिरप ना दें क्योंकि उनके लिए moxikind cv ड्रॉप आता है, तो वो लोग ड्रॉप यूज़ कर सकते हैं। आप लोग कहोगे तो मैं moxikind cv ड्रॉप पे भी वीडियो बना दूंगा। आइए जानते हैं अब इससे होने वाले फ़ायदे। दोस्तों, किसी बच्चे को निमोनिया की प्रॉब्लम हो, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, उस कंडीशन में अगर आप इस सिरप को देते हो तो धीरे धीरे बच्चा रिकवर करने लगता है। बच्चे को अगर खांसी है तो ये खांसी को भी ठीक कर देता है, या फिर बच्चे को सर्दी जुकाम है तो ये सर्दी जुकाम को भी ठीक कर देता है, या फिर बच्चे को गले से रिलेटेड प्रॉब्लम है, गले में किसी प्रकार की दिक्कत हो रही है, गले में दर्द है, या फिर गले से कुछ निगला नहीं जा रहा है, उस कंडीशन में अगर इसका इस्तेमाल किया जाए तो उसे भी ये ठीक कर देता है। या फिर किसी बच्चे का कान बहरा हो या कान में किसी प्रकार का जख्म हो गया हो, उसे भी ये ठीक कर देता है। चलिए दोस्तों, अब मैं बताता हूँ इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट। बच्चे को सिरप देने के बाद अगर बच्चे के शरीर पे चकते पड़ने लगे, खुजली होने लगे, तो समझ लीजिए बच्चे को ये सूट नहीं हो रहा। या फिर बच्चे को बार बार उल्टी होने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि बच्चे को ये सूट नहीं हो रहा। या फिर बच्चे को पेट दर्द होने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि बच्चे को ये सूट नहीं हो रहा। या फिर बच्चे को दस्त होने लगे तो भी आप जान सकते हो कि बच्चे को ये सूट नहीं हो रहा है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जब कोई दवा सूट ना हो तो तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। कोई भी दवा यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवाई यूज़ ना करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.